करोड़ों दर्शकों का मिल रहा साथ। एमपी की बात MP News के साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और आपके साथ मैं हूं हिना मेहता। बुधनी विधानसभा, जिसे बीजेपी का गढ़ माना जाता है, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का गढ़ माना जाता है। यहां पर कांग्रेस पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने एक बड़ा बयान दे दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि बुधनी विधानसभा कांग्रेस का गढ़ है और वहां के लोगों की सोच भी कांग्रेसी है। इसे लेकर सियासत काफी गर्मा गई है। क्या है पूरा मामला, इसकी अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संदीप मीना जुड़ गए हैं। जी बताइए संदीप, क्या है ये पूरा मामला?
जी देखिए हिना कि बुधनी विधानसभा की सरगर्मी अब लगातार जोरों पर है और कांग्रेस ने अब बुधनी को जीतने के लिए जो है अपनी तैयारियां तेज कर दी है और पीसीसी चीफ जीतू पटवारी खुद इस मामले में जो है मोर्चा संभाले हुए लगातार बुधनी विधानसभा का अलग अलग दौरा कर रहे हैं।
जी।
और जिस तरीके से हाल ही में अगर बात करें इस बयान की तो जीतू पटवारी बुधनी विधानसभा के शाहगंज में पहुंचे थे।
जी।
यहां पर वो मंडलम सेक्टर और बीएलए सहित तमाम पदाधिकारियों की बैठक लेने पहुंचे थे। उस दौरान उन्होंने मीडिया से चर्चा के दौरान कहा था कि ये गढ़ तो कांग्रेस का है और यहाँ की मानसिकता, जो लोगों की मानसिकता है वो भी कांग्रेस है, लेकिन पता नहीं कैसे बीजेपी यहाँ से जीत जाती है।
जी। जी।
कहीं ना कहीं उनका ये बयान जो है कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ताओं में जोश भरने के उद्देश्य से दिया गया था। चूँकि जिस तरीके से बुधनी का सियासी इतिहास देखा जाए ही ना, तो लगातार यहाँ पर शुरू में जो है कांग्रेस ही जीतते आई हुई है। यहाँ से जो बुधनी में राजकुमार पटेल है, फिर उनके भाई देवकुमार पटेल है, दिग्विजय सिंह के सरकार के समय वो चुनाव जीतकर जीतते हुए आए हैं। लेकिन जैसे ही मध्य प्रदेश में सत्ता परिवर्तन होता है और अचानक बुधनी की जो सीट है वो भारतीय जनता पार्टी के कब्जे में आ जाती है। चूँकि यहाँ से पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार जो है मध्य प्रदेश का नेतृत्व करते हुए आए हैं और बुधनी विधानसभा की सीट से चुनाव जीतते हुए आए हैं।
जी, जी।
अगर फिलहाल में देखा जाए तो बुधनी विधानसभा में जो मौजूदा स्थिति है वो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में नजर आती है। लेकिन जिस तरीके से अगर बात करें हम पिछले उपचुनावों की, भारतीय जनता पार्टी ने Kamalnath या फिर कहे कांग्रेस के मजबूत किले में सेंध लगाई थी, अमरवाड़ा उपचुनाव जीता था, क्योंकि अमरवाड़ा जो सीट है वो कांग्रेस का मजबूत किला कही जाती थी, यहाँ पर Kamalnath का वर्चस्व रहता था।
जी। जी।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर शिकस्त देकर जो है कांग्रेस के कब्जे से वो सीट छीनी है। ऐसे में कहीं ना कहीं जीतू पटवारी भी अब उसी माइक्रो मैनेजमेंट कर रहे हैं और उसी रणनीति के तहत चल रहे हैं। जिस तरीके से वो बुधनी विधानसभा में जीत की रणनीति बना रहे, लगातार दौरे कर रहे हैं, तो उनकी कोशिश है कि तमाम जो कार्यकर्ता हैं कांग्रेस के वो उन्हें जोड़ा जाए।
जी। जी।
और यहाँ पर एक चीज़ और देखने को मिली ही ना कि लगातार कांग्रेस जो है टिफिन पार्टी की सियासत करती हुई नजर आ रही।
जी।
जो परिपाटी हमने भारतीय जनता पार्टी में देखने को मिलती थी कि बीजेपी अपने कार्यकर्ताओं को एकजुट करने के लिए टिफिन पार्टी कर टिफिन पार्टी का आयोजन करती आई थी, लेकिन अब उसी जो है सियासी कदमों पर कहीं ना कहीं जीतू पटवारी चल रहे हैं और लगातार जो है उन्होंने टिफिन पार्टी के लिए एक 25 नेताओं की टीम को जो है मैदानी स्तर पर तैनात कर दिया गया है, जिसमें विधायक, पूर्व विधायक और पूर्व मंत्री भी शामिल है।
जी।
तो ऐसे करके तमाम जो नेता है अब कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की जो एक अहम चर्चित सीट कही जाती है, हॉट सीट कही जाती है, भारतीय जनता पार्टी का गढ़ कही जाती है, उसे जीतने के लिए तमाम जो है सियासी दांवपेच आजमाते हुए नजर आ रही है।
जी। जी बिल्कुल संदीप, लेकिन क्या लगता है आपको कि कांग्रेसी कार्यकर्ता, पीसीसी अध्यक्ष जीतू पटवारी जो भी ये मेहनत कर रहे हैं, क्या परिणाम सामने आ सकते हैं?
निश्चित तौर पर देखिए कि हिना, जिस तरीके के मध्य प्रदेश के वर्तमान के सियासी हालात है, कांग्रेस यहाँ पर बेहद कमज़ोर नज़र आ रही है। अम, अमरवाड़ा उपचुनाव की बात करें, फिर छिंदवाड़ा लोकसभा चुनाव में हार की बात करें, तो तमाम जो विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के दौरान जिस तरीके से कांग्रेस को करारे शिकस्त का सामना करना पड़ा है, उसके बाद कहीं ना कहीं कांग्रेस यहाँ पर एक संजीवनी की तलाश में जो है सियासी मैदान में नजर आ रही है और जीतू पटवारी उसी संजीवनी की सियासी आस कहीं ना कहीं बुधनी विधानसभा सीट में देख रहे हैं।
जी। जी।
अगर वो बुधनी विधानसभा सीट को जीत लेते हैं तो ये कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस के लिए तो बड़ी उपलब्धि होगी होगी, साथ ही साथ जीतू पटवारी के लिए भी एक महत्वपूर्ण जो है जोश भरने का काम करेगी।
जी।
जिस तरीके से देखा जाए यहाँ पर, अगर हम यहाँ का जो सियासी मिजाज देखें हिना, तो बुधनी विधानसभा में बड़ी संख्या में आदिवासी वोट बैंक आता है और जिस तरीके से आदिवासी सीटों पर मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के दौरान उलटफेर देखने को मिला है, तो कहीं ना कहीं एक तरीके से देखा जाए तो आदिवासी वोट बैंक का जो रुझान है कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ खिसकता हुआ नजर आया आ रहा है।
जी। जी।
तो ऐसे में यहाँ पर जीतू पटवारी एक माइक्रो मैनेजमेंट कर रहे हैं, लगातार एक एक छोटे छोटे गांव में दौरा कर रहे हैं वो, और छोटे छोटे पदाधिकारियों की बैठक कर रहे हैं, उन्हें रिचार्ज कर रहे हैं। सबसे बड़ी चुनौती यहाँ पर हिना जो है कांग्रेस के सामने वो है प्रत्याशी की।
जी।
अगर कांग्रेस जो है यहाँ पर एक मजबूत कैंडिडेट को उतारती है मैदान में, तो जाहिर तौर पर ये जो चुनाव है वो बेहद टफ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर चुनाव जिस तरीके से देखा जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान यहाँ इस चुनाव में मैदान में होते तो वो एक बात अलग होती है, लेकिन अब शिवराज सिंह चौहान यहाँ पर चेहरा नहीं है।
जी।
हालांकि उनके बेटे कार्तिकेय सिंह चौहान के नाम पर जो है काफ़ी चर्चाएं चल रही है कि उन्हें बीजेपी चुनावी मैदान में उतार सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से लगातार परिवार परिवारवाद के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी जो है राजनीति करते आई है, तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि कार्तिकेय सिंह चौहान को टिकट मिलना मुश्किल लग रहा है बुधनी में।
जी।
ऐसे में एक नाम और तेजी से दौड़कर सामने आता है, वो है रमाकांत भार्गव का।
जी।
तो ऐसे में अगर देखा जाए तो रमाकांत भार्गव को जो है अगर चुनाव में बीजेपी उतारती है तो कांग्रेस जो है लगातार मंथन कर रही है, और जो नाम उनका सामने सबसे तेजी से चल रहा है वो है राजकुमार पटेल का। चूंकि राजकुमार पटेल पूर्व में बुधनी से विधायक रह चुका ही ना, तो ऐसे में जिस तरीके से बुधनी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत राजकुमार पटेल की लोकप्रियता है और जैसे ज़मीन पर जिस तरीके से वो लगातार दौरे करते रहते हैं, जो है सामाजिक कार्यक्रमों में सक्रियता दिखाते हैं और आदिवासी अंचलों में अपनी सक्रिय की भूमिका निभाते हैं, उसे देखते हुए कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि अगर राजकुमार पटेल को कांग्रेस जो है चुनावी मैदान में उतारती है तो जाहिर तौर पर यह चुनाव बेहद कड़ा नजर आएगा।
जी। जी।
फिलहाल ये देखने वाली बात होगी, चूंकि ना, ना ही अभी तारीखों का ऐलान हुआ है, ना ही प्रत्याशियों की घोषणा हुई, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर सियासी तैयारियां चल रही है कांग्रेस की, चूंकि यहाँ पर बीजेपी अभी फिलहाल वर्तमान स्थिति में सक्रिय नजर नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ पर कांग्रेस ने जो है जयवर्धन की बात की जाए, जीतू पटवारी की बात की जाए, ये तमाम जो पूर्व मंत्री हैं या पूर्व विधायक, उनको तमाम जो नेता हैं वो कांग्रेस के जो है बुधनी के सियासी दंगल में मैदान में उतर चुके हैं और खुद यहाँ पर पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने इस पूरे इलेक्शन की कमान अपने हाथ में ले रखी है।
जी। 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 जी संदीप, जैसा कि आप बता रहे हैं कि बुधनी में कांग्रेस जो है वो एक्टिव नजर आ रही है, टिफिन पार्टी कर रही है, लोगों से मेलजोल बढ़ा रही है और इसके बाद इतना बड़ा बयान सामने आया है, बीजेपी की तरफ से क्या प्रतिक्रिया सामने आई है अभी तक?
फिलहाल देखिए, बीजेपी जो है यहाँ पर अगर बात करें जीतू पटवारी के बयान को लेकर तो इस तरह की कोई बड़ी प्रतिक्रिया नहीं आई, लेकिन सियासी हलकों में चर्चा है कि जीतू पटवारी जो है कहीं ना कहीं जो है मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। इस तरह के बीजेपी नेताओं के कहने हैं कि जो गढ़ है वो शिवराज सिंह का अभेद किला माना जाता है बुधनी, और यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं कांग्रेस को जो है जीत का सपना देखना कहीं ना कहीं जो है एक बोना साबित होता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि जिस तरीके से देखा जाए कि लगातार सालों से जो है यहाँ से दशकों से भारतीय जनता पार्टी अपना कमल खिलाते आई हुई है बुधनी में, तो ऐसे में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी बेफिक्र नजर आ रही है पूरी तरीके से बुधनी उपचुनाव को लेकर, क्योंकि उन्हें उन्हें उम्मीद है कि यहाँ पर जो है शिवराज सिंह चौहान का वर्चस्व और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की मेहनत जो है कारगर साबित होते हुए नजर आएगी।
जी। जी। जी बिल्कुल संदीप, ये देखना काफी दिलचस्प होने वाला है जिस तरह से कांग्रेस एक्टिव नजर आ रही है, गढ़ है बीजेपी का, अब ये दिलचस्प होने वाला है कि ऊंट किस करवट बैठेगा। आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए MP News.
करोड़ों दर्शकों का मिल रहा साथ। एमपी की बात MP News के साथ।